Kahani Kursi Ki में एक बार फिर आपका स्वागत है और हम लोग बात करेंगे देश में भगवान राम का अयोध्या में जो मंदिर बना, प्राण प्रतिष्ठा के बाद क्या माहौल है उस पर राहुल गांधी ने उस पर क्या कहा। लेकिन नीतीश कुमार इस वक्त पटना में बोल रहे हैं, पहले आपको सीधे वहीं लेकर चलते हैं।
कि कर्पूरी जी के बाद आप दूसरे नेता जो अति पिछड़ों के लिए किए हैं, तो ये सम्मान जो मिला है उस पर और क्या कहना चाहेंगे?
क्या?
कर्पूरी जी के बाद जो अति पिछड़ों के सामाजिक आर्थिक उत्थान के लिए आपने जो काम किया है जी।
हम तो काम कर ही रहे हैं, तो उन्हीं की ना प्रेरणा है और उसी की प्रेरणा को लेकर के हम सब लोग काम करते हैं।
जदयू और राजद अलग अलग आज कार्य कर रहे हैं, क्या कहिएगा? कार्यक्रम हो रहा है।
कभी अपने लड़के को नहीं बढ़ाए थे, हम अपने भाई को ही शुरू से ही, आज से नहीं, केंद्र में मंत्री रहे, अब अभी राज्यसभा में है, अब पार्टी के राज्यसभा के नेता हैं, पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, सब कुछ है, तो इनका भी काम सब होते रहता
जी सर, हाँ जी सर, जी,
सर एक प्रश्न है कि सर, सर
Thank you sir.
है। उन्नीस सौ सत्रह नहीं, मतलब दो हजार सत्रह से ही,
अरे हाथ हटाइए, हाथ हटाइए, हाथ हटाइए, थोड़ा सा, थोड़ा सा हाथ, लोगों नहीं जाता, एक मिनट
दो, दो हजार सात से, दो हजार सात से
सर आप थोड़ा हल्का हो जाइए ना, तो आ ही नहीं रहा।
हर साल करते रहे,
खाली आप हाथ मत मारिएगा।
जी
मैंने तेईस तक लगातार बोलते रहे इसको किया जाए, किया जाए, किया जाए। तो अंत में अभी अब अंत में कल शाम में
भैया आपका सही है।
जी सर,
उन लोगों ने तय कर दिया। तो मैं धन्यवाद देता हूँ अब इस बात को, और इनकी जो भूमिका है, जितना ज़्यादा इन्होंने काम किया, और खास करके जो गरीब गुरबा तबका है, पिछड़ा, अति पिछड़ा, अन्य जो भी गरीब गुरबा तबके और अन्य लोग, और इन्होंने समाज के हर तबके के उत्थान के लिए काम किया, शिक्षा के क्षेत्र में काम किया, किस क्षेत्र में इन्होंने काम नहीं किया, और जिस ढंग से इन्होंने शराबबंदी लागू किया, कौन कौन काम इन्होंने नहीं किया।
भैया आपका ठीक है।
अब बाद में जो इतना बड़ा बड़ा काम किए तो कुछ लोग खिलाफ होकर के उनको फिर हटाया और वो बात हुआ, और कितना हम लोगों को मानते थे, और शुरू से ही जब से उन्होंने किया था हम लोग बड़ी तारीफ करते थे।
तरुण भैया हल्का हाथ नीचे।
जब उन्होंने दूसरा, दूसरा सबका जो काम किया पहली बार, देश में पहला है, इन्होंने इन्होंने पिछड़ा और अति पिछड़ा दोनों का इन्होंने एक साथ काम किया, और देश में और कहीं हुआ जो सबसे पहले इन्होंने काम किया। तो इनका जो योगदान है बहुत बड़ा है, और आप सब लोग यहाँ के रहने वाले हैं। अब आप समझ लीजिए कि देश भर में उनका नाम है, और हम लोग लगातार बोलते रहते हैं। हम बिहार में इतना दिन से जो काम कर रहे हैं, आपको अठारह साल से हम काम कर रहे हैं, हर समय हम प्रतिदिन बोलते हैं।
प्रेम अच्छा है। तो रखने भैया प्रेम कट कर उस तरह से देखिए।
तो उनका जितना भी काम है उनको उनकी चर्चा ही नहीं करते और बाकी सब कुछ करते हैं, उनकी चर्चा करते हैं।
आप सर
जननायक के नाम पे
सर, सर एक मिनट सर, ऐसे धक्का हो रहा जी जी, एक मिनट उठाइए ना जी, उठाइए।
किया, और हम लोग इसके लिए जानते हैं उन्नीस सौ सत्रह से, उन्नीस सौ सत्रह नहीं मतलब दो हजार सत्रह से ही
हाथ हटाइए, हाथ हटाइए, थोड़ा सा, थोड़ा सा हाथ, लोगों नहीं जाता, एक मिनट।
तो 2007 2007 से लगातार करते रहे,
सर आप थोड़ा हल्का हो जाइए ना, तो आ ही नहीं रहा था।
बस सर हम आपसे आगे नहीं बढ़ेंगे, खाली आप हाथ मत मारिएगा।
हर साल करते रहे, मैंने तेईस तक लगातार बोलते रहे कि इसको किया जाए, किया जाए, किया जाए।
जी। जी
तो अंत में अभी अब अंत में कल शाम में
भैया आपका सही है।
जी सर।
उन लोगों ने तय कर दिया। तो मैं धन्यवाद देता हूं और बड़ी खुशी की बात है।
हम्म
और इनकी जो भूमिका है, जितना ज़्यादा इन्होंने काम किया और ख़ास करके जो गरीब गुरबा तबका है,
हाँ।
भैया आपका ठीक है।
हम्म
पिछड़ा, अति पिछड़ा, अन्य जो भी गरीब गुरबा तबके के और अन्य लोगों को, और इन्होंने समाज के हर तबके के उत्थान के लिए काम किया, शिक्षा के क्षेत्र में काम किया, किस क्षेत्र।
जी।
Karpoori Thakur की आज सौवीं जन्म जयंती है और आ, उनको भारत रत्न देने का ऐलान के बाद ये जो आज कार्यक्रम हो रहा है इसमें नीतीश कुमार बोल रहे थे और उनकी बातों पर आप गौर कीजिए। पिछड़ा अति पिछड़ा के लिए जो काम उन्होंने कर्पूरी ठाकुर ने किया उस काम को उनकी सरकार ने आगे बढ़ाया, वो बता रहे हैं। उनके बगल में जो सज्जन खड़े थे वो कर्पूरी ठाकुर के बेटे रामनाथ ठाकुर हैं, जो जेडीयू के महासचिव भी हैं और राज्यसभा के सांसद भी हैं। और अभी क्या कहा नीतीश कुमार ने, जरा गौर से आप याद कीजिए तो वो ये कह रहे हैं कि कर्पूरी ठाकुर ने कभी अपने बेटे को आगे नहीं बढ़ाया राजनीति के अंदर। ये बात सही है, कर्पूरी ठाकुर के निधन के बाद रामनाथ ठाकुर राजनीति में आए। उनको कहते हैं इनको मैंने आगे बढ़ाया, मतलब नीतीश कुमार कह रहे हैं हमने इनको राजनीति में जगह दी, इनको राज्यसभा भेजा, इनको अपनी पार्टी का महासचिव हमने बनाया। तो अब जिस पर अब वो ये जो परिवारवाद के बहाने अगर कुछ कहना चाह रहे हैं तो क्या साथी उनके सुन रहे होंगे आरजेडी वाले? कहीं उनके लिए तो नहीं कह रहे हैं जहां पर लालू यादव और उनके बाद उनके बेटे तेजस्वी यादव नीतीश कुमार के उप मुख्यमंत्री भी हैं। तो एक सवाल और बड़ा महत्वपूर्ण हुआ नीतीश कुमार से कि ये आज जो कर्पूरी ठाकुर की श्रद्धांजलि के कार्यक्रम किए जा रहे हैं, ये आरजेडी और जेडीयू अलग अलग कार्यक्रम क्यों कर रही हैं? सोचने लायक बात है। मुख्यमंत्री एक कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, उनकी पार्टी का कार्यक्रम है, और कर्पूरी ठाकुर की याद में एक अलग कार्यक्रम तेजस्वी यादव और लालू यादव भी कर रहे हैं। तो गठबंधन में साथ हैं, एक सरकार में है मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री, लेकिन कार्यक्रम दोनों के अलग अलग हो रहे हैं। तो इसीलिए बिहार को लेकर के ये कहा जा रहा है कि धुआं दिख रहा है, चिंगारी कहीं ना कहीं तो होगी। राहुल जी कह रहे थे सब भूमिका बन रही है नीतीश कुमार के एनडीए में आने की।
ग्राउंड बनाया गया है कि देखिए किसी ना किसी कारण को कहकर तो अगर नीतीश कुमार को bjp के साथ आना है तो कोई ना कोई कारण तो देंगे। ऐसे तो नहीं है कि अच्छा आज चले और पहुंच गए bjp के खेमे में। तो मुझे लगता है कि ये एक धरातल पे एक बेस बनाया गया है जिस पर चलकर नीतीश कुमार जो हैं bjp के साथ आएंगे।
हर्षवर्धन जी याद दिला रहे हैं कि किसने किसको बढ़ाया।
देखिए, मुझे लगता है कि नीतीश जी जिस तरह से साथ रहते हुए लालू जी की प्रतिष्ठा एकदम अच्छे से चौपट कर रहे हैं, उतना तो विरोध में रह के ना कर पाते।
अब एक लाइन में कह रहे हैं कि भाई उन्होंने अपने बेटे को नहीं बढ़ाया, हम बढ़ा रहे हैं। और लालू जी क्या कर रहे हैं, जेल गए तो पहले पत्नी को मुख्यमंत्री बना दिया, फिर बेटे को उप मुख्यमंत्री बना दिया। अब नीतीश जी को एक तरह से कहें जो धकियाने का काम हो रहा है बिहार की राजनीति में, वो इसीलिए ना हो रहा है कि किसी तरह तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन जाए। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण है, मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ, नीतीश कुमार जी को समझिए आप, उनको कोई आवश्यकता नहीं, को, कोई ज़रूरत नहीं, किसी मतलब कोई वजह बने नहीं, गाड़ी मोड़ देंगे, राजभवन जाके कह देंगे कि भाई हम त्यागपत्र दे रहे हैं। और हम ही लोग टीवी पर बहस करें कि देखिए नीतीश जी ने लालू जी का साथ छोड़ दिया अपने सम्मान के लिए। ऐसे ही सत्रह में हमने देखा था, ऐसे ही चौदह में हमने देखा था। तो उनको किसी वजह की आवश्यकता नहीं। और कमाल के वो नेता हैं, कल जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कहेंगे कहेंगे कि भाई हम तो भाजपा के साथ रहते ही न थे, ये तो चले गए थे कुछ दिन के लिए, हमने सोचा कि शायद ये लोग समझ जाए, सद्बुद्धि आ जाए, लेकिन जब कुछ करिए नहीं रहे हैं तो हम बिहार के लिए फिर चले गए नीतीश मोदी जी के साथ। और देखिए दोनों जो पोस्ट है बड़ी बढ़िया से आप उसको पढ़िए। लालू जी की पोस्ट में पूरी कोशिश कि भैया बड़ा खराब काम करते हैं भाजपा वाले, हम इतना दबाव बनाए, जाति जनगणना हो गई, दलित दलित बहुजन सरोकार, ये कभी लालू जी नहीं बोलते थे, वो भी बोलने लगे हैं। वो मोदी जी क्या क्या करवाएंगे इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। और अब नीतीश जी क्या कह रहे हैं, हम नरेंद्र मोदी को धन्यवाद देते हैं। लालू प्रसाद यादव जो कहते हैं कि हम जरा सा भी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है उनकी bjp के प्रति, करप्शन के प्रति नहीं, आप गलत मत सुनिएगा, जीरो टॉलरेंस bjp के प्रति उनकी पॉलिसी है। और ऐसे में अगर नीतीश जी मोदी जी की प्रशंसा कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी की, तो आप कल्पना कीजिए कि क्या कुछ हो रहा है बिहार में, किस तरह के बदलाव की ज़मीन है। और बेवजह रामविलास जी को हम लोग मौसम वैज्ञानिक मौसम वैज्ञानिक कह रहे थे, हमको लगता है अब रामविलास जी नहीं है, लेकिन नीतीश जी उस पदवी को बहुत अच्छे से धारण कर सकते
अभी जो बात आप भाषण आपने उनका जवाब सुना नीतीश कुमार का पत्रकारों के सवालों के जवाब में, उससे कुछ इशारा मिला क्या उनके मन का? समीर जी,
देखिए, निश्चित निश्चित रूप से नीतीश कुमार सिर्फ आज ही नहीं, पिछले कुछ समय से नीतीश कुमार इस बात का इशारा देते जा रहे हैं। आप जी ट्वेंटी का देखिए, जी ट्वेंटी के बाद जो भोज आयोजित किया गया था उसमें नीतीश कुमार गए थे, उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार की जो बॉडी लैंग्वेज थी, जो केमिस्ट्री थी, जिस हिसाब से बातचीत हुई थी। उसके बाद आप देखिए जब लल्लन सिंह को उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष पर से हटाकर खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, कल जो उन्होंने ट्वीट किया प्रधानमंत्री मोदी को लेकर, खासतौर से प्रधानमंत्री मोदी को उन्होंने इस बात का धन्यवाद दिया। बीच बीच में वो उनका जो भाजपा का जो प्रेम है वो नीतीश कुमार का लगातार निकलते रहता है। और नीतीश कुमार इस बात को जानते भी है कि लालू प्रसाद के साथ आकर उन्होंने जो सरकार बनाई है उसको उन्हें किसी भी तरह का फायदा नहीं हुआ है। सिर्फ ये हुआ है कि वो एक दल से छूट के दूसरे दल में आ गए, मुख्यमंत्री बने रहे, लेकिन राजनीतिक रूप से उन्हें कोई फायदा नहीं हुआ है। सांसदों का दबाव अलग है कि हम लालू के साथ आ तो गए लेकिन लोकसभा चुनाव जीतेंगे कैसे बिना भारतीय जनता पार्टी के साथ, कैसे लालू के साथ वोट मांगेंगे, नीतीश कैसे एक मंच लालू के साथ साझा करेंगे जिसकी राजनीति के खिलाफ नीतीश लगातार लड़ते रहे, परिवारवाद के खिलाफ लड़ते रहे, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ते रहे। तेजस्वी यादव तो सीबीआई की जांच में अब ईडी के सामने जाना है, उनतीस तारीख को तो अभी लालू प्रसाद यादव को फिर ईडी के सामने पेश होना है।
ये सब बातें आप बात बस सही है, नीतीश कुमार के आड़े कब आई हैं? पंद्रह का चुनाव लड़ी लिए लड़ी लिए थे ना आरजेडी के साथ मिलकर के, लालू के साथ मिलकर
नहीं नहीं, कोई वजह ही नहीं है, नीतीश जी को बस गाड़ी घुमानी है और कुछ नहीं करना।
नहीं वो नीतीश जी
अब नीतीश, मुझे ऐसा लग, अब नीतीश कुमार को यह लग रहा है कि अगर 2024 के अंदर अपना पार्टी का वजूद बचाना है, अपनी छवि बचा के रखना है, जिस सुशासन बाबू के रूप में जाने जाते थे, बिल्कुल बिल्कुल ये तय है कि नीतीश कुमार को पलटी खाना।
नहीं तो एक बार और पलटी खाएंगे तो छवि बची रहेगी आपको लगता है?
अब ये
नहीं, उससे छवि उसे छवि को छवि को नुकसान होगा या बचेगी?
नहीं, नीति, नीति बची रहेगी। नीतीश को कम से कम ये मैसेज जाएगा कि मेरे
देखिए
नहीं नहीं
से गलती
क्या बात कर रहे हैं
नहीं मैं इसलिए बोल रहा हूँ,
हो गई थी, मैं वापस आ रहा हूं, और नीतीश कुमार पार्टी की टूट को बचा लेके जाएंगे।
नहीं, सिर्फ एक
अगर नीतीश कुमार चले जाएंगे तो पार्टी की, अगर नहीं जाएंगे तो तय है कि नीतीश कुमार की पार्टी टूटेगी।
देखिए मैं
सिर्फ एक लाइन में बोल दूं, देखिए नीतीश जी का छवि वगैरह का मसला अब नहीं है भाई। आप लोग बेवजह छवि छवि ऐसा करते हैं जैसे कोई छवि उनकी हो। नीतीश जी कोई छवि वगैरह नहीं है। नीतीश जी जानते हैं कि मजबूरी के वो नेता हैं, मुख्यमंत्री हैं। छवि जो थी वो 2010 के बाद, जिसको कहते हैं ना शब्द है एक हिंदी में, क्षरण होते जाना, अब इतना क्षरण हो चुका है कि छवि बची नहीं।
देखिए मैं तो ये कह रहा था कि वो इसलिए बेस बना रहे हैं ताकि हम जैसे लोग जो अक्सर जो है हर्षवर्धन जी उन्हें पलटू बोल देते हैं, आज नहीं बोले हैं, तो उस तरह से उस तरह उस तरह से वो जो बेस बनेगा तो कोई कारण दिखेगा कि ताकि वो दूसरी साइड जा सके।
नहीं नहीं, अरे तेजस्वी उनके भतीजों ने बोला, हम लोग तो सिर्फ वही बोलते हैं।
तो इसलिए जो उनकी छवि है उसमें इतना दाग नहीं लगेगा कि अच्छा इस कारण से वो bjp के साथ गए।
जी? अब नीतीश कुमार की बातें आपने भी सुनी नरेश जी, कहीं कुछ दे रहे हैं क्या इशारा कि भाई कुछ सॉफ्टनेस दिखाई दी आपको bjp के लिए? नरेंद्र मोदी को फिर धन्यवाद किया।
देखिए, धन्यवाद उन्होंने किया है और सॉफ्टनेस हो सकती है, लेकिन आप तो जानते हैं नीतीश कुमार बिहार की राजनीति के एक जादूगर हैं। वो इस तरह से पलटी खाते हैं जहां उन्हें लगता है कि इससे फ़ायदा कहां उनको हो सकता है। लेकिन आप ये भी देखिए कि अब वो अपने करीब करीब चरम पर हैं, तो अगर वो इस बार बदलते हैं तो ये उनकी एक तरह से आखिरी चोट होगी। लेकिन ये भी देखना होगा कि जो लालू यादव की जो पार्टी है, राष्ट्रीय जनता दल, वो इनके साथ, वो इनको जाने देंगे कि नहीं, और वो किस तरह का उनके साथ समझौता आप कर सकते हैं। वो हो सकता है कि एक तरह की ये बार्गेनिंग टैक्टिक भी हो। तो अभी हाँ जी,
वो तो निश्चित तौर पर दिख रही है उनकी कोशिश साफ तौर पर, लेकिन जैसे अभी आपने खुद ही कहा कि हम लोग जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना कि फाइनल हैंड, आखिरी बाजी खेल डाली है, तो क्या वो आरजेडी के साथ जाकर आखिरी बाजी खेल चुके हैं या अभी भी गुंजाइश है?
मुझे लगता है कि ये एक आखिरी चोट जैसा मैंने उसको उसके दूसरी तरह से उसको लिया, दूसरा फ्रेज उसके लिए इस्तेमाल किया, वो यही है। अब अब उनके पास में वो दरअसल अब वो चुक गए हैं मेरे विचार से।
बिल्कुल ये सही शब्द है।
अब इसके इसके बाद उनका कोई मुझे कोई राजनीतिक भविष्य इस चुनाव के बाद नहीं दिखता है।
हाँ,
मुझे नहीं लगता कि वो अगली बार जब बिहार की विधानसभा बनेगी वहाँ उनका कोई अब उसके बाद वो मुख्यमंत्री बने रह पाएंगे कि नहीं, मुझे उस पर संदेह है।
नहीं, उससे पहले ये अभी जो चुनाव आ रहा है उससे पहले आपको लगता है नीतीश कुमार एक बार फिर जो आपने शब्द इस्तेमाल किया कोई जादूगरी दिखा सकते हैं क्या? उतनी पॉलिटिकल कैपिटल है उनके पास कि आ भी जाएं एनडीए में और फिर भी जनता के सामने जा सकेंगे, देखिए कोई बात नहीं, हम उधर भी गए थे इधर भी आ गए फिर से।
नहीं, वो तो देखिए उस, उसको तो वो जस्टिफाई हर रा, रा, राजनीति में जो नेता हैं वो अपने को जस्टिफाई अपने डिसीजंस को कर लेते हैं, चाहे वो कोई भी पार्टी हो। अब ये कहेंगे कि देखिए आज तक उन्होंने अभी परसों से कोई राम की कोई बड़ी बात नहीं कि उनको कहे, वो यही कहेंगे कि देखिए देखिए ये तो राम को भूल गए हैं, तो राष्ट्रीय जनता दल से तो मेरा जो मतभेद है अब इस बात पर है कि उन्होंने राम को, को याद नहीं किया, तो कोई भी बहाना हो सकता है उनका वापस आने के लिए।
बड़ी अच्छी बात आपने याद दिलाई। नहीं, ये आपने सर बड़ी अच्छी बात दिलाई सर।
देखिए
राहुल जी, अगर इशारों में अगर कोई भूमि तैयार हो रही है उनको वापस लाने के लिए, तो पूरे प्रकरण में राम मंदिर के एक शब्द नहीं बोले नीतीश कुमार। न्योता उनको भी था, गए नहीं वो तो अलग बात है, कुछ बोला भी नहीं है उन्होंने कि भाई अच्छा हुआ मंदिर बन गया, चलिए ठीक है विवाद खत्म हुआ, कुछ नहीं।
मैं दो चीज़ें इसमें बोलूँगा। देखिए, एक तो सीरियस नोट पर कि नीतीश कुमार कभी भी ऐसा नहीं है कि हिंदुत्व के खिलाफ रहे हैं। नीतीश कुमार अगर बिहार में माँ सीता का मंदिर बनवा रहे हैं तो ऐसा तो नहीं माना जा सकता कि उनकी आस्था नहीं है, वरना वो सरकारी पैसे से नहीं बनवा रहे होते। दूसरी बात यह है कि नीतीश कुमार को फ़ायदा किसमें है? क्या नीतीश कुमार को इसमें फ़ायदा नहीं है कि वो bjp के साथ गठबंधन करें, लोकसभा चुनाव लड़ें और उसके बाद उसी गठबंधन से विधानसभा चुनाव लड़ें? वो आगे की तैयारी कर रहे हैं ताकि एक बार और वो bjp के साथ मिलकर विधानसभा चुनाव लड़कर मुख्यमंत्री के पद पर एक और बार आसीन।
हर्षवर्धन जी,
नहीं देखिए, बार बार मैं फिर से वही कह रहा हूँ और बड़ा अच्छा शब्द नरेश जी ने कहा कि वो चूक गए हैं। और मैं इसको एक और उपमा देता हूँ, जैसे दिया जब आखिरी जो फड़फड़ा रहा होता है, लौ बड़ी तेज़ दिखती है। ये वाला चुनाव, और मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, इसको सहेज के रखिए, 2025 नीतीश कुमार जी के राजनीतिक तौर पर समाप्ति की तारीख है। वो तारीख अब 2024 ही लग रही है। अधिकतम वो कर सकते हैं कि जिसको आप कहते हैं ना कि जाते जाते अपनी इज्जत बचा जाएं। और आप लोग कह रहे हैं क्या उनके पास उतनी पॉलिटिकल कैपिटल है? पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है। दरअसल ये जो इनका मतदाता वर्ग है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जेल हो जाता है, वो नहीं समझ में आता है। आप जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को रैली में देखिए, वो पता ही नहीं चलेगा, एक जैसी बात कर रहे होंगे, एक जैसे मुद्दे बता रहे होंगे। लेकिन जब राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड की रैली होती है, बात, व्यवहार, अंदाज खांचे में बटे हुए हैं। वो गठजोड़ सहज है नहीं। वो नीतीश जी ने सिर्फ और सिर्फ अपना पर्सनल ईगो मसाज के लिए उसके लिए किया है। उनको लगा कि भारतीय जनता पार्टी बड़ी होती जा रही है, चिराग पासवान के जरिए हमको रोज धक्का दिलाते रहते हैं, तो चलो हम उधर जाके भी दिखा देते हैं। इसके अलावा उन्होंने हासिल क्या किया? उनके मन में आ गया था कि शायद प्रधानमंत्री पद के दावेदार के तौर पर हम जाएं। और मैंने उस वक्त भी कहा था, नीतीश जी के पास बड़ा अवसर था 2015 में, वो चूक गए जब वो विपक्ष की अगुवाई कर सकते थे, चुनाव हारते जीतते अपनी जगह है।
अब ये अवसर था, लेकिन इस अवसर को इस गठजोड़ ने ही उनके पास नहीं आने दिया। जो कह रहे थे कि हम देश भर में लड़ाई लड़ेंगे, अपने घर में लड़ाई तो लड़ नहीं पा रहे हैं, उनको एक तरह से गिड़गिड़ाना पड़ रहा है कि कांग्रेस ध्यान ही नहीं दे रही।
ठीक है।
तो वो आए ना आए उससे बहुत फर्क नहीं पड़ेगा, आएंगे तो थोड़ी इज्जत बच जाएगी, बस इतना ही होने वाला है।
अच्छा, चर्चा ही क्यों है कि नीतीश कुमार आएंगे? जैसा अभी राहुल जी समझा रहे थे कि भाई उनको दिख रहा होगा मुझे फायदा कहाँ है, लोकसभा का चुनाव किसके साथ मिलकर लड़ूंगा तो मेरी सीटें आएंगी। वो आरजेडी के साथ तो फिलहाल देश में जो माहौल है, हो सकता है उनको भी लग रहा हो कि भाई राम का माहौल है, मोदी के काम का माहौल है, उन्हीं के साथ रहना चाहिए। नीतीश कुमार को अगर ये दिख रहा है, क्या राहुल गांधी को नहीं दिख रहा होगा?